News18 India.
देखिए, योगी जी मुख्यमंत्री हैं, संवैधानिक पद पर हैं और विधानसभा में एक शपथ लेकर कि साहब मैं धर्मनिरपेक्ष रहूंगा, ये शपथ ली है मुख्यमंत्री ने।
जी,
धर्म की बात कर रहे हैं, क्या ये गैर संवैधानिक नहीं है? बिल्कुल गैर संवैधानिक है।
क्या बोल रहे हैं, इनको भारत के
सुनिए, मैं
गैर संवैधानिक है।
संविधान के बारे में पता ही
एक सेकंड, यही
बिल्कुल गैर संवैधानिक
नहीं।
रुकिए, यही रुकिए।
है।
आप, आप क्या, जी जी, मुख्यमंत्री को ऐसी बात नहीं करनी
कोई मुख्यमंत्री इस तरह की बात नहीं कर सकता धर्म पर।
मैं आप सबसे कहना चाहता हूं, आप सब लोगों से एक बार बात करना चाहता हूं, क्या इस देश में हम लोग अपने माता पिता को नमस्कार, प्रणाम या सत श्री अकाल करना इसलिए छोड़ दें कि बाहर जाएंगे तो पड़ोसी को बुरा लगेगा?
चाहिए थी।
क्या आप ऐसा क्यों करते हो?
ये कौन सी मिसाल हो गई
कृष्ण इस देश की आत्मा है भाई, और यह देश धर्म निरपेक्ष कैसे?
भाई?
धर्म सापेक्ष है यह देश।
संविधान भी है स्वामी जी, संविधान भी है।
लेट मी कंप्लीट दादा, यह देश धर्म सापेक्ष है, धर्म निरपेक्ष आप कह लीजिए, सापेक्ष क्या कि पांव के नीचे चींटी ना आ जाए, यह भारत में सनातन करता है।
संविधान क्या कहता है अमीश भाई? संविधान क्या कहता है
भारत में
एक बार मैं बता
पूछ लीजिए ना।
फकीर भारत, लेट सर मैं एक बात कह, भारत में बाहर घर के कोई मांगने आया है इसलिए उसको दीजिए, ऊपर पूर्वज कम से कम नाराज ना हो।
सकता हूं संविधान क्या कहता
हम हर बार अपने धर्म को इसलिए नीचा दिखा देते हैं कथित सेक्युलरिज्म के नाम पर। यह सेक्युलरिज्म का जो धोखा होता है आपके लिए नहीं होता सर। 500 साल जो देश तड़पता है अपने आराध्य के बिना, उसके लिए होता है।
दस सेकंड, दस सेकंड,
और आप, मैं एक बात कह दूं, मैं, मैं एक, मैं मात्र इतना, मैं मात्र इतना कहना चाहता हूं, धर्म निरपेक्ष हम लोग सदियों से हो सकते थे, मगर हम धर्म सापेक्ष रहे।
जी जी जी, बोलिए बोलिए।
धर्म भीरू देश है ये, और ये वो देश है जिस देश में देश के प्रधानमंत्री गंगा में खड़े होकर रुद्राक्ष की माला घुमाते हैं। ये वो देश है जो केदार का जीर्णोद्धार कराते हैं। ये वो देश है जो ram mandir में खड़े होकर जय श्री राम और कहते हैं मेरे रामलला आ गए। मैं कैसे आप इसको धर्मनिरपेक्ष कह करके हमें हमारी आस्था से जुदा कर देंगे?
दस सेकंड,
और ये देश, एक बात हमेशा याद रखिएगा, इस देश का अकाट्य सत्य है कि जो राम का नहीं
वो किसी काम का नहीं। जी जी जी, आप,
दस सेकंड, दस सेकंड।
किसी काम का नहीं।
आप आपको तकलीफ क्या है? एक सेकंड, मैं दस सेकंड में आपको बता रहा हूं। आपको सेकुलरिज्म के विरोध में यह लग रहा है, लेकिन रामलला की बारी भी ये सेकुलरिज्म के विरोध में लग रहा था। जब लाल कृष्ण आडवाणी रथ लेके निकले, नरेंद्र मोदी उनके सारथी बने, तो पूरे पूरे देश के विपक्ष ने बोला, पूरे देश की सरकार ने बोला कि कॉमनला भारतीय जनता पार्टी कोई चिमटे से भी बीजेपी को नहीं छुएगा। लेकिन एक वो दौर था जब कांग्रेस 400 पे थी और बीजेपी 2 पर थी, और आज एक दौर है जब बीजेपी 300 के पार है और पूरा विपक्ष एक साथ होकर भी मोदी का मुकाबला नहीं कर पा रहा। वो कहते हैं ना, हार गए बैरी, आखिर में रघुवर जीत गए।
मैं संविधान की बात इसलिए कर रहा हूं कि संविधान साजिद रशीदी ने तो नहीं लिखा या किसी मुसलमान ने तो नहीं लिखा।
जी।
बाकायदा कमीशन बैठा, बातचीत हुई और बाबा भीमराव अंबेडकर ने संविधान लिखा।
तो संविधान क्या
संविधान में
अरे मैं एक मिनट उत्तर
बदल रहा है इसमें?
संविधान में संविधान में सरकारों के जो काम है,
दे दूं, संविधान पे ये बातें कर रहे हैं, अच्छा नहीं लग रहा, सब गलत पढ़ा रहे हैं हमारे देश के
दस, दस सेकंड, दस सेकंड।
सरकारों के जो काम है वो रोजी रोटी देना है।
युवाओं को।
जो दो करोड़ नौकरियों के वादे किए थे वो कहाँ हैं?
जी जी जी, बोला आप नौकरियों से निकल के आप इस पे आ गए, सेकुलरिज्म को आप मेंटेन नहीं कर पा रहे, कम्युनलिज्म पे दोबारा लौट रहे हैं।
देखिए, संविधान की इनको कोई समझ नहीं है। संविधान में कहीं भी शब्द धर्मनिरपेक्ष आया ही नहीं है। संविधान में पंथ निरपेक्ष कहा है और ये वो देश है जिसके प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी स्वयं गए थे सोमनाथ मंदिर जब वहां पे पूजा अर्चन था।
जी
उसके अलावा रफेल आता है तो नारियल फोड़ते हैं हमारे रक्षा मंत्री। ये वो देश है जहां पे इफ्तार पार्टी पांच हजार रुपए की चांदी की प्लेट में कांग्रेस पार्टी देती थी, और वो ये देश है जब हज सब्सिडी देती थी कांग्रेस सरकार तो पंथ निरपेक्षता कहां जाती थी।
जी जी जी, पब्लिक के सवाल, ऑडियंस के, ऑडियंस, ऑडियंस के, ऑडियंस के सवाल, ऑडियंस के सवाल, क्या सवाल है आपका, बोलिए।
ये जानना हमें आवश्यक है।
पॉइंट क्या है आपका, खड़े खड़े होके बोलिए।
पुणे वाले पुणे वाले जी से मेरा सवाल है कि राहुल गांधी जी भारत जोड़ो न्याय यात्रा कर रहे हैं, वहीं सीएम तेलंगाना के सीएम रेवंत रेड्डी जी उत्तर भारतीयों का अपमान कर रहे हैं, तो क्या ऐसे में भारत जुड़ेगा? क्या बिहार और उत्तर प्रदेश के लोग आपसे जुड़ेंगे?
जवाब, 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 सवाल है ये,
बहुत thank you, ये बहुत अच्छा आपने सवाल पूछा और मैं मानता हूं आपकी बात, किसी का मैं इंसल्ट नहीं करना चाहिए, लेकिन जहां पर जो स्टेट्स कंट्रीब्यूट करते हैं, जिनका परफॉर्मेंस अच्छा है, हर पैरामीटर पे अच्छा परफॉर्मेंस है, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कर्नाटका, केरला, उन स्टेट्स को उनका हक मिलना चाहिए सेंटर से।
सवाल तहसीन
अगर ये एक लेजिटिमेट डिमांड सडन स्टेट्स कर रहे हैं तो काहे उसको नहीं दे रहे? जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर है वो कर्नाटका के एमपी, सर एक सेकंड, मैं क्या, वो गलत है, हमें किसी के बीच में गाली नहीं देना, लेकिन हक सबका बराबर मिलना।
पर उत्तर भारतीयों को गाली क्यों उसके लिए ना, वो गलत है तो फिर कार्रवाई भी होनी चाहिए। सवाल, सवाल, ये काला चश्मा डाल के बैठे हैं।
और बहुत हैंडसम लग रहे हैं, एंकर बनेंगे, एंकर बनेंगे हंड्रेड परसेंट।
जी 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 जी, एंड क्या कह रहे हैं आप? एंकर बनेंगे।
बिल्कुल, धन्यवाद। मेरा सवाल आपसे ही और साजिद जी से है कि अभी इन्होंने कहा कि जब पहले मनमोहन सिंह की सरकार थी तो वो राय मशवरा लेते थे अटल बिहारी वाजपेयी जी का, तो अटल बिहारी वाजपेयी के अंदर वो क्वालिटी थी, वो क्षमता थी।
अपना पॉइंट रखिए, बताइए।
आज मुझे एक विपक्ष का नेता बता दीजिए जिसके पास इतनी क्षमता है कि वो प्रधानमंत्री को सलाह दे सके।
अच्छा, मैं उसका जवाब दूं?
राहुल गांधी में क्षमता नहीं दिखती आप, एक सेकेंड, राहुल गांधी जी में क्षमता नहीं दिखती आपको, तेजस्वी यादव में क्षमता नहीं दिखती।
जो जिस पार्टी को राहुल गांधी जी लेके चल रहे हैं उस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष खुद कहते हैं कि मेरे कार्यकर्ता कुत्ते हैं। समझिए आप उनकी विचारधारा क्या है।
उन्होंने ये नहीं कहा, उन्होंने ये नहीं कहा, देखिए इन्होंने ये नहीं कहा, आप नहीं, ये नहीं कहा उन्होंने, उन्होंने ये नहीं, ये नहीं कहा उन्होंने, उन्होंने ये नहीं कहा।
जी, मल्लिकार्जुन खड़गे का बयान है, क्या कहा था फिर?
मैं एक सेकंड, मैं एक सर प्लीज, उन्होंने ये नहीं कहा।
क्या कहा था बता देते। जैसे कुत्ते के कान उठा के देखते हैं और वो भौंक रहा है कि नहीं पता चल जाता है, ऐसे कांग्रेस का कोई व्यक्ति अगर पार्टी में लाना चाह रहे हैं तो उसका कान उठा के उसे बुलवा के देखिए, कुत्तों से तुलना
और अगर मैं सर मैं जवाब दे दूं, ठीक है, मैं उसका जवाब दे दूं,
हेमंता
करी थी।
मैं, मैं
बिस्वा शर्मा ने बोला कि इसी वजह से मैंने पार्टी छोड़ी थी, जब राहुल गांधी एक कुत्ते का बिस्किट किसी को दे रहे थे, जो हेमंता बिस्वा शर्मा ने ट्वीट करा, हालांकि कांग्रेस ने उस पर सफाई दी, ये कुत्ते का एंगल
ये बताइए, कुत्तों से तुलना कर रहे हैं पार्टी।
सफाई दी, हम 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 यहाँ कुत्ते और उनकी डिबेट करने नहीं आए।
कांग्रेस को फंसा रहा है।
बिस्किट भाजपा यही डिबेट करना चाहती कुत्ते और बिस्किट की। मैं डिबेट कर रहा हूं, मैं डिबेट मैं कोई बात नहीं, मैं डिबेट करना चाहता हूं वेब 3.0 आपके जॉब्स का।
क्या आप आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष कह रहे हैं।
ये डिबेट करना चाहते हैं कुत्ते और कुत्तों के बिस्किट का। ये फर्क है दोनों पार्टीज में, वो देख लीजिए।
सवाल का जवाब तो दीजिए।
मैं आपके सवाल का जवाब देता हूं। क्या मल्लिकार्जुन खड़गे जी में क्षमता नहीं है बात करने की मोदी जी के साथ? क्या बाकी सीनियर ममता जी में नहीं है? चलो आप राहुल गांधी को आप पसंद नहीं करते, मैं आपकी बात से रिस्पेक्ट करता हूं। तेजस्वी यादव जी को आप नहीं करते, मैं आपकी बात का रिस्पेक्ट करता हूं। क्या ममता बनर्जी में नहीं है? क्या रेवंत रेड्डी जी में नहीं है? क्या सिद्धरामैया जी में नहीं है? क्या बाकी चीफ मिनिस्टर्स में नहीं है? क्या आ, आ, हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर नहीं? मेरा आपसे जो सवाल है,
जी।
एक अमीर जी
हमारा एक फेडरल, सर प्लीज सर एक सेकंड, और एक कुत्ते की बात बार बार हो रही थी, एक गुजरात के मुख्यमंत्री ने भी कहा था अगर एक कुत्ते का पिल्ला मेरी गाड़ी के नीचे आ जाए मुझे बहुत बुरा लगेगा।
जी।
चलिए मैं उत्तर दे,
ये गुजरात के राइट्स के राइट विक्टिम्स के बारे में कहा था, ये
गौरव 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 जवाब,
मेरा एक सवाल,
बात उन्होंने भी कही थी।
गौरव बिल्कुल आखिरी आखिरी दस सेकंड, गौरव गौरव दस सेकंड, गौरव दस सेकंड
मैं कुत्तों पे डिबेट नहीं ले जाना चाहता, आपके जॉब पे ले जाना चाहता हूं।
मेरा एक सवाल है, जो भारत को बांटने का प्रयास ये लोग करते हैं, इन्होंने बोल दिया, रेवंत रेड्डी ने पहले कहा था गलत है, यही बात बोला।
गलत। जी,
राहुल गांधी ने वायनाड जाके ये कहा था कि उत्तर प्रदेश के जो नागरिक हैं उनकी जो क्षमता होती है, सोचने की शक्ति है, नॉलेज है, बहुत सतही है, और जो साउथ इंडियन के लोग हैं इनकी जो नॉलेज है ये बहुत गहरी है।
ये नहीं कहा था, ये नहीं कहा, ये नहीं कहा था,
ये एक मिनट, इसी तरह से प्रियंका वाड्रा ने कहा था पंजाब के चुनाव में कि ये जो उत्तर प्रदेश और बिहार से लोग आ जाते हैं इनको भगा देना चाहिए।
ये नहीं कहा था,
मैं पूछ रहा हूं गलत कहा था सही कहा था?
ये बात नहीं कहा था। आप प्लीज फैक्ट चेक कर, ये फैक्ट चेक करा दीजिए, या प्लीज आप फैक्ट चेक करा दीजिए।
अच्छा ये कहना ठीक है, फैक्ट चेक कर लीजिएगा, लेकिन सही था कि गलत?
और शो में आप, आप प्लीज, आप प्लीज फैक्ट चेक करा दीजिए।
अगर फैक्ट अगर फैक्ट ठीक है तो हाँ,
और आपको इनकी एक हकीकत दिखा देता हूं, इनकी मतलब व्यक्तिगत नहीं, भाजपा की। मैं महाराष्ट्र से आता हूं, मुंबई से मैं रहता हूं। मुंबई में सबसे ज्यादा महाराष्ट्र में बीजेपी उस शिवसेना और एमएनएस के साथ पार्टनरशिप में थी जो उत्तर प्रदेश और बिहार के लोग को पीटते थे, मारते थे।
जी।
किसी का बयान गलत था नहीं, आप राज ठाकरे के साथ भी थे, उस शिवसेना के साथ थे जो लोगों को मारती थी।
उद्धव तो आप ही के साथ है।
ये जो यंगस्टर्स आते थे इनको मारते थे।
अरे ये राहुल गांधी की गलती कैसे सही हो
आपका
ठीक है, मेरा
गई?
एक स्टेटमेंट भाजपा का बता दो जो गलत था।
मेरा मेरा समय यहां समाप्त हो रहा है। आज के Aar Paar में फिलहाल इतना ही। उम्मीद है आज का कार्यक्रम आपको जरूर जरूर पसंद आया होगा। लेकिन यह तो लोकतंत्र है, यानी लोकशाही है, आप तय करते हैं कौन जीतेगा और कौन हारेगा। अगर आप में मन में ठाना है तो फिर कोई बहाना किसी का नहीं चलता है। तो इसीलिए जनता जनार्दन है और जनता सब जानती है। आज का निष्कर्ष यही है। तो फिलहाल आज के Aar Paar में इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।